Hello friends, welcome to AJEET STUDY CENTRE. तो आज के इस वीडियो में हम लोग Division यानी कि भाग के सवाल को सोल्व करने के लिए सीखने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक ध्यान से देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। देखिए क्वेश्चन है हमारा, आठ से भाग देना है और संख्याएं हैं नौ छः चार आठ पाँच। तो चलिए भाग का नियम क्या कहता है कि यहाँ पर देखिए एक संख्या है, आठ जो है वो एक संख्या है, तो यहाँ पर हम आठ से भाग देंगे बारी बारी से। पहले हम लोग नौ में देंगे, फिर इसमें देंगे, तो बारी बारी से भाग लगाते जाएंगे। देखिए आठ से जब हम भाग देंगे नौ में तो ये आठ एकम आठ और आठ दूना सोलह। अगर हम दो बार में भाग लगाते हैं तो ये सोलह हो जाता है, जो कि नौ से बड़ी संख्या है। तो इसीलिए हम लोग दो बार में ना लगा करके एक बार में लगाएंगे। तो यहाँ पर एक लिखेंगे तो आठ एकम आठ, तो यहाँ पर हो गया आठ। अब यहाँ पर ये माइनस कर देंगे यानी कि घटा देंगे। अब देखिए नौ में आठ को जब घटाएंगे तो ये हो गया एक, एक बच गया। और उसके बाद हम लोग एक संख्या को उतारेंगे। चलिए एक संख्या को जब यहाँ उतारेंगे तो नौ का काम तो हो गया, उसके बाद है छः, तो यहाँ पर उतारेंगे छः। उसके बाद आठ एकम आठ, आठ दूना सोलह, यानी कि दो बार में पूरा पूरी विभाजित हो रहा है। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे दो, तो आठ दूना सोलह, तो यहाँ सोलह हो गया और फिर घटा देंगे। फिर देखिए छः में छः कट गया और एक में एक कट गया, यानी कि जीरो बचा। अब यहाँ देखिए छः तक तो हमारा काम हो चुका है और अब हम यहाँ पर उतारेंगे चार। चलिए अब यहाँ उतार दिए चार। लेकिन यहाँ पर देखिए जब हम चार को उतारे और यहाँ पर है आठ, तो आठ जो है वो बड़ी संख्या हो गया और चार जो है वो छोटी संख्या हो गया। तो यहाँ पर आठ में हम लोग चार को कैसे भाग देंगे, तो इसीलिए यहाँ पर हम लोग एक संख्या और उतारना पड़ेगा। जब हम लोग को एक संख्या और उतारेंगे तब हम यहाँ पर एक जीरो लगाएंगे। जब यहाँ पर एक जीरो लगा दिए तो अब हम यहाँ पर एक संख्या को उतार सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर हम लोग उतार लिए आठ, तो ये हो गया अड़तालीस। अब देखिए आठ का पहाड़ा हम कितना बार पढ़ेंगे कि अड़तालीस आ जाए, या तो अड़तालीस से कम होना चाहिए, अड़तालीस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो देखिए आठ एकम आठ, आठ दूना सोलह, आठ त्रिकी चौबीस, आठ चौके बत्तीस, आठ पच्चे चालीस और आठ छः के अड़तालीस। यानी कि अगर हम छः बार में देते हैं तो अड़तालीस हमारा पूरा पूरी भाग लग जाता है। तो इसको यहाँ पर जब माइनस करेंगे तो आठ में आठ कट गया और चार में चार कट गया। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या है, पाँच, तो यहाँ पर हम उतार देंगे पाँच। फिर से वही प्रॉब्लम हो गया। कौन सा प्रॉब्लम देखिए, आठ से भाग लगाएंगे पाँच में, लगेगा क्या? नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि आठ जो है वो बड़ी संख्या है और पाँच छोटी संख्या है, तो भाग तो नहीं लगेगा ना। तो इसीलिए हम लोगों को क्या करना होगा कि यहाँ पर जीरो लगाना होगा। तो यहाँ पर हम एक क्या किए, जीरो लगा दिए। अब देखिए इसके बाद तो कोई भी संख्या नहीं है, तो हम लोग भाग लगाना यहीं पर बंद कर देंगे, छोड़ देंगे। तो इस तरह से बारह जीरो छः जीरो ये हो गया भागफल। तो इसको यहाँ पर लिख देंगे भागफल बराबर बारह जीरो छः जीरो, और इसको बोलते हैं भागफल और इसको बोलते हैं शेषफल। तो शेषफल हो गया हमारा पाँच। तो इस तरह से इस भाग का पाँच शेषफल और इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार बारह हजार साठ हो गया इसका भागफल। तो फ्रेंड्स I hope कि आपको भाग लगाना अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।